हेलो एवरीवन, मैं हूं धर्मेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं DKTechno52 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का मेरा कंटेंट है कि यदि आप instagram पे वीडियो क्रिएटर हैं और उस पर रील अपलोड करते हैं, फोटो अपलोड करते हैं दोस्तों, तो उस पर क्या कितने सब्सक्राइबर पर आपका जो मोनेटाइजेशन है वह अनेबल हो जाता है या कितने फॉलोअर पे, ठीक है दोस्तों, सॉरी instagram पे फॉलोअर होते हैं दोस्तों। तो देखिए मैं आपको बता दूं जहां तक मेरा अनुभव है दोस्तों कि उस पर फॉलोअर का कोई क्राइटेरिया नहीं है कि आपका इतने सब्सक्राइबर पे आपका मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा। देखिए उस पर आप कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हैं, टाइम पंक्चुअलिटी मेंटेन करते हैं और नियम और शर्त को मानते हैं, कम्युनिटी गाइडलाइन का पालन करते हैं, पार्टनर मोनेटाइजेशन को पालन करते हैं दोस्तों, कोई भी आप गलती नहीं करते हैं और आप टाइम पंक्चुअलिटी से वीडियो डाल रहे हैं दोस्तों, तो आपको मतलब सब्सक्राइबर का कोई क्राइटेरिया उस पर होता ही नहीं है, ठीक है। आपका गिफ्ट्स अनेबल हो जाता है, उसी को मोनेटाइजेशन कहते हैं। गिफ्ट्स अनेबल हो जाता है तो आप उसमें आईएफएससी बैंक अकाउंट, अपना नाम, पैन कार्ड वगैरह डाल करके गिफ्ट्स को अनेबल कर सकते हैं, यूएस टैक्स फॉर्म भर के, तो जिससे मतलब कि किसी को अच्छा लगता है तो वह आपको गिफ्ट्स के रूप में कुछ रुपए सेंड कर सकता है, जो कि आपकी अर्निंग बढ़ जाती है। और दोस्तों फॉलोअर का वहाँ कोई मतलब ही नहीं है मोनेटाइजेशन के लिए, वहाँ गिफ्ट्स अनेबल हो जाता है। इसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, कम्युनिटी गाइडलाइन का पालन करना होगा, किसी का कॉपी पेस्ट वीडियो आपको नहीं डालना है। यदि आप कॉपी पेस्ट वीडियो डाल भी रहे हैं दोस्तों तो आपको करना क्या है, बढ़िया से एडिटिंग करना है, उसका बैकग्राउंड वगैरह और बिल्कुल अच्छा से एडिटिंग करना है ताकि पता ही न चले, और वीडियो का टाइटल आपको अच्छे से लगाना है और उसमें आपको वॉइस ओवर करना है और मतलब कुछ अलग कर देना है ताकि वह कॉपी पेस्ट लगे ही ना दोस्तों। ऐसे हम तो कहेंगे कि instagram पर लंबे टाइम तक वर्क करना है और उससे अर्निंग करना है दोस्तों, तो आपको खुद का कंटेंट डालना होगा। आप बहुत सारा video देखते होंगे दोस्तों, तो यूट्यूब पे सर्च करें कि हम बिना फेस दिखाए या बिना अपनी आवाज़ लगाए किस तरह से वीडियो बना सकते हैं। तो I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा दोस्तों कि instagram पे कितने फॉलोअर पे मेरा instagram monetize होता है। मैं आपको एक बार फिर बता दूं, कोई क्राइटेरिया नहीं है फॉलोअर का। आपका 10, 20, 50, 100, 200, 500 फॉलोअर पे भी आपका गिफ्ट अनेबल हो जाता है। मैंने खुद अनेबल किया था दोस्तों, मेरा 560 सब्सक्राइबर फॉलोअर था तभी मेरा गिफ्ट्स अनेबल हो गया था दोस्तों। तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए dktechno52 को सब्सक्राइब करें दोस्तों, लाइक करें, अपने दोस्तों को भी मेरे वीडियो को शेयर करिएगा। कोई प्रॉब्लम होता है हो, होता है instagram रिलेटेड तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, हम आपको रिप्लाई अवश्य करेंगे। तब तक अपना ध्यान रखिएगा, धन्यवाद।